नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल STOCK MARKET ANALYSIS पर स्वागत करता हूं। <clears throat> सॉरी। और जैसे कि आ, हर रोज़ के लिए मैं कुछ ना कुछ वीडियो ज़रूर देता हूं, आप लोगों को कल के लिए कुछ मैं लेवल्स देना चाहता हूं और ख़ास करके जो भी स्टॉक्स आपके लिए मैं पिक किया हुआ है उन स्टॉक के ऊपर हम लोग थोड़ा एनालिसिस करेंगे, कहाँ कहाँ पर सपोर्ट है, कहाँ पर रेजिस्टेंस है और सपोर्ट के नीचे जाएगा तो कहाँ तक जा सकता है, रेजिस्टेंस के ऊपर जाएगा तो कहाँ तक जा सकता है, ये सारी चीज़ हम लोग थोड़ा देखेंगे। और अगर मेरा वीडियो पसंद आता है, वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और किसी को भी अगर फ्री Telegram Channel पर ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे लिंक है टेलीग्राम का, आप लोग लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए। और किसी को अगर पेड सर्विस में भी ज्वाइन करना है तो उसी लिंक पर जाके ज्वाइन कर लीजिए, आपको वहाँ पर पेड सर्विस की सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। और उसके साथ साथ किसी को अगर एनालिसिस करना, किसी को ट्रेड करना, अगर किसी को ट्रेनिंग क्लासेस की भी ज़रूरत है, डिस्क्रिप्शन पे मेरा ईमेल आईडी मेंशन किया हुआ है, ईमेल आईडी पर मुझे मेल करिए आपकी डिटेल्स और आपको उसके रिगार्डिंग का सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। चलिए चलते हैं SBI के ऊपर। SBI के ऊपर थोड़ा बहुत एनालिसिस करेंगे। अभी काफ़ी अच्छे जगह पे खड़ा है, सपोर्ट पर ही खड़ा है। जैसे ही सपोर्ट टूट जाता है तो काफ़ी नीचे जाने के चांसेस है, क्योंकि ये <clears throat> काफ़ी टाइम टेस्ट हो चुका है ये सपोर्ट जो है। और ख़ास करके इससे पहले दिन थोड़ा टेस्ट सपोर्ट ब्रेक करके सस्टेन नहीं हो पाया, सस्टेन करता तो तुरंत नीचे के लिए काफ़ी सारे टारगेट थे। तो अभी इनिशियल टारगेट हम लोग देखेंगे, सपोर्ट रहेगा 418। याद रखिए 418 आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट काम करेगा। 418 के नीचे अगर चलता है आप लोग डायरेक्ट सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 415, 415 25 पैसा और उसके नीचे भी चलता है 411 और उसके नीचे भी चलता है 407। हो सकता है फोर, 400 का लेवल ये दोबारा रीटेस्ट करने की कोशिश कर सकता है। याद रखिए अगर <clears throat> स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 418 के नीचे चलता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 415 25 पैसा और उसके नीचे भी चलता है 411 और उसके नीचे चलता है 407। रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ, रेजिस्टेंस रहेगा 421 रुपीज़ 15 पैसा। याद रखिए four one, four twenty one rupees fifteen पैसा के ऊपर अगर चलता है आप उसको बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 424.35 पैसा। 424.35 पैसे के, आ, 424.35 पैसे के ऊपर भी चलता है 429.15 पैसा और 434, यहाँ तक आपको टारगेट रहेगा। याद रखिए अगर 421.15 पैसे के ऊपर चलता है SBI तो आप लोग बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 424.35 पैसा उसके ऊपर चलता है फोर ट्वेंटी नाइन फिफ्टीन पैसा और उसके ऊपर चलता है फोर थर्टी फोर। I hope जो भी लेवल्स था मैंने आपको क्लियर कर दिया हूँ, आप लोग समझ आया होगा आपको। तो किसी को अगर समझ नहीं आया होगा प्लीज़ वीडियो को दोबारा देखिए, या फिर अगर टेलीग्राम पे जुड़े हुए हैं आप लोग मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो वहाँ पर। उसके साथ साथ किसी को भी अगर मेरे ट्रेनिंग क्लासेस ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे लिंक है। सैटरडे संडे दो दिन में ट्रेनिंग प्रोवाइड करता हूँ, हफ्ते में एक क्लासेस है, एक हफ्ते का आपको बैक सपोर्ट रहेगा। एक हफ्ते के अंदर आपको मैं कुछ मिस्टेक्स होते हैं सिखाने के लिए आपको हर दिन मैं सिखाऊंगा, वहाँ पर आपको हर दिन आपको मैं फॉलोअप लूँगा। और उसके साथ साथ अगर किसी को मेरा पेड सर्विस भी ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे मेरा टेलीग्राम का लिंक है, आप लोग जाके वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो। और उसके साथ साथ वो फ्री Telegram Channel है, उसके बाद आपको वहाँ पर लिंक मिल जाएगा। <clears throat> चलते हैं नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा टाटा केमिकल्स। टाटा केमिकल्स में मैंने एक चीज़ आपको कहा था कि ये भी सेलिंग के लिए जा सकता है और कहाँ तक जा सकता है मैं धीरे धीरे करके बता रहा हूँ। I think मैंने सपोर्ट आपको, अब कहाँ तक सपोर्ट मैंने दिया था टा, टाटा केमिकल्स का, हम लोग एट फिफ्टी, एट फिफ्टी फाइव पैसे तक हमने प्लान किया था। अभी जो है उसके नीचे चला गया है, एट फिफ्टी फाइव तक इसने लो लगा दिया है। तो हमारा नेक्स्ट टारगेट कहाँ पर होना चाहिए, मेरे ख्याल से फोर्टी सेवन थर्टी सिक्स के आसपास टारगेट होना चाहिए। तो चलते हैं डायरेक्टली लेवल्स के ऊपर और टाटा केमिकल्स का सपोर्ट हम लोग पहले देखते हैं 855। याद रखिए 855 आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और जैसे ही 855 के नीचे चलने लगता है डायरेक्ट सेल कर सकते हो। एट फोर्टी फाइव रुपीज़ फिफ्टी पैसा पहला टारगेट और 836 यहाँ पर दो टारगेट आपको रहेगा। याद रखिए 855 की फाइव से एक ग्रीन कैंडल भी बनाने की कोशिश कर सकता है मार्केट। ध्यान में आपको रखना है कि 855 अगर ब्रेक करता है, सस्टेन करता है तभी सेल करना है, अदरवाइज उसके ऊपर आपको बाइंग करने का मौका मिलेगा। टाटा केमिकल्स अगर 855 के नीचे सस्टेन करेगा तभी सेल, सेल करो, उसके ऊपर सस्टेन करेगा बाय करो। और सेल करने के लिए टारगेट कहाँ तक दिया मैंने, 48, 45, 50 पैसा और 836। रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ, रेजिस्टेंस रहेगा 864। जैसे ही 864 के ऊपर चलने लगता है बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 873, दूसरा रहेगा 879.95 पैसा और 886.90 पैसा। याद रखिए 864, 864 का सपोर्ट रहे, रेजिस्टेंस रहेगा। जैसे ही 864 के ऊपर चलने लगता है बाय कर सकते हो। 873 पहला टारगेट, दूसरा टारगेट रहेगा 879.95 पैसा और उसके ऊपर भी चलेगा तो 886.90 पैसा, यहाँ तक आपको टारगेट रहेगा। जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस था मैंने क्लियरली बता दिया हूँ। अगर मेरा लेवल्स अच्छा लगता है तो अगर आप लोग चाहते हो कि आप लोग को कुछ इंट्राडे पे कुछ प्रॉफिट चाहिए तो अगर फ्री सर्विस लेना चाहते हो डिस्क्रिप्शन पे फ्री टेलीग्राम का लिंक है, ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप पेड सर्विस चाहते हो उसी डिस्क्रिप्शन पे का लिंक जो है ओपन करके ज्वाइन कर लीजिए, उसके बाद आपको वहाँ पर पेड सर्विस की जानकारी आपको मिल जाएगी।
उसके साथ साथ किसी को अगर मेरा ट्रेनिंग क्लासेस ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे ईमेल आईडी मेंशन हुआ है, मुझे मेल करिए। चलिए <clears throat> सॉरी, नेक्स्ट आपका रहेगा Tatasteel. देखिए Tatasteel अभी धीरे धीरे करके नीचे आने की कोशिश करेगा, बट ये अगर फोर्टीन सेवेंटी टू के नीचे चलने लगता है तब हम लोग दोबारा उसको सेल करके मे बी ये थर्टीन हंड्रेड का लेवल या थर्टीन फिफ्टी का लेवल जो है दोबारा हिट कर सकता है आगे चल के। तो इनिशियली आपको क्या लेवल्स को फॉलो करना है मैं आपको इंट्राडे के लिए बता देता हूँ, और ख़ास करके फॉलो करिए इन लेवल्स को। Tatasteel अगर 1488, याद रखिए 1488 के नीचे अगर चलने लगता है सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 1472 और उसके नीचे भी चलता है 1458 और उसके नीचे भी चलता है 1444। याद रखिए अगर Tatasteel 1488 के नीचे चलने लगता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 1472, उसके नीचे चलता है 1485, उसके भी नीचे चलता है 1444, यहाँ तक आपको टारगेट रहेगा। रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ, रेजिस्टेंस रहेगा 1503। जैसे ही 1503 के ऊपर चलने लगता है बाई करिए। 1511 रुपीज़ ट्वेंटी फाइव पैसा पहला टारगेट, एक छोटा टारगेट रहेगा। उसके बाद भी एक छोटा टारगेट है 1519 का, और जैसे ही 1519 क्रॉस करेगा एटीन रुपीज़ नाइन्टी पैसा है, बट 19 का मैं राउंड लेवल बता देता हूँ। 1519 के ऊपर जैसे ही चलता है 1534, 1551 और 1567 यहाँ तक भी टारगेट है, मे भी ये आगे चल के हिट कर सकता है। याद रखिए Tatasteel अगर फिफ्टी, Tatasteel अगर 1503 के ऊपर, सॉरी 1503 के ऊपर अगर ये चलने लगता है 1511.25 पैसा पहला टारगेट रहेगा बाइंग साइड के लिए, और दूसरा रहेगा 1519। जैसे ही 1519 क्रॉस कर लेगा 1534, 1551, 1567, यहाँ तक आपको काफ़ी अच्छा टारगेट देखने को मिले। आई होप गाइस आपको जो भी लेवल था मैंने बता दिया हूँ। प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आता है वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा भारत पेट्रोलियम। बीपीसीएल के ऊपर हम लोग थोड़ा देखेंगे। बीपीसीएल को मैं इसलिए प्लान कर रहा हूँ क्योंकि ये डब्ल्यू पैटर्न जैसे क्रॉस कर लेगा यहाँ पर तो हो एक बड़ा मोमेंटम आपको यहाँ पर पॉसिबल है, और हो सकता है जैसे हमने पिछले दिनों भी देखे थे कि ये क्रॉस करेगा, बट ये यहाँ पर सपोर्ट सॉरी रेजिस्टेंस फेस करके नीचे आया, तो सेम जगह पर अभी रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। जैसे ही ये ऊपर चलने लगता है काफ़ी बड़ा मोमेंटम आपको देखने को मिलेगा।
तो बीपीसीएल का सपोर्ट क्या रहेगा? 461। याद रखिए अगर 461 के नीचे अगर बीपीसीएल चला आता है आप लोग बाय कर सकते हो, सॉरी सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 458, दूसरा रहेगा 455। याद रखिए बीपीसीएल 461 के नीचे चलेगा, सेल करो। 458, 455 दो टारगेट रहेगा। रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ 464 के ऊपर जैसे ही भारत सॉरी बीपीसीएल चलने लगता है आप लोग बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 467, दूसरा रहेगा 470, तीसरा रहेगा 475। याद रखिए अगर बीपीसीएल 464 के ऊपर जैसे ही चलने लगता है एक टारगेट आपको मिल सकता है 467 और 467 जैसे क्रॉस करेगा 470 और 475, यहाँ तक आपको काफ़ी बढ़िया टारगेट देखने को मिल सकता है। गाइस जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस था मैंने क्लियरली बता दिया हूँ। अगर आपको मेरे लेवल्स अच्छे लगते हैं, वीडियो अच्छा लगता है, वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखिए। और अगर किसी को मेरे पेड सर्विस या फ्री सर्विस में ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ पर आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। उसके बाद आपको पेड सर्विस के डिटेल वहाँ पर मिल जाएंगी। उसके साथ साथ अगर किसी को ट्रेनिंग क्लासेस मेरा ज्वाइन करना है, ट्रेनिंग क्लासेस ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन पे मेरा ईमेल आईडी मेंशन हुआ है, वहाँ पर जाके आप लोग ईमेल करिए, आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी। I hope video पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो लेवल्स वीडियो को शेयर कर लीजिए साथ के साथ, और साथ ही साथ आप लोग चैनल सब्सक्राइब करके वीडियो लाइक कर सकते हो। आज के लिए इतना ही फ्रेंड, धन्यवाद।